कि हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं एंतियाटी कख्छा साथवी की सामाज्य एवं राजनितिक जीवन भाग दो के बारे में ठीक है जो भी आपकी कख्छा चडवी की वोक्स थी वो हम सभी कंप्लीट कर चुके हैं जो महत्पूर्ण थी आपके लिए आज से अधियाटी हमें बात करनी है कख्छा साथवी की वोक्स में तो इसके बारे में लोग बेसाइस उची देखी चुके थी आज हम देखेंगे पहला अध्याय समानता के बारे में ठीक है पहला अध्याय हमारा है समानता कि याद रखिए फिर से यहीं बोलूंगा मैं कि आप इसे एक कहानी की तरह सुनिए या तो पढ़िए क्योंकि कर्छा आठी तक की जो भी आपकी इन्ती आइटी है इनमें ज्यांदा दिमाख लगाने लाइक नहीं है और ऐसा नहीं है कि एक समानता बारत एक लोगतंत्रिय देश है कछ्छा चटवी की पुस्तक में हमने लोगतंत्रिय सरकार के मुक्तत्तों के बारे में पढ़ा था जैसे लोगों की भागेदारी संगरशों का सांधिपूर्ण समाधान समानता और नयाय समानता लोगतंत की मुक्ष बिजिश्था ह और इसकी कालपरणाली के सभी पहलों को प्रभावित करती है! इस अध्याय में आप समांता की वारे में और अधिक जानेगे यह क्या है! लोगत् bakalım के लिए यह हावसक्ट क्यों है? भारत में सब समान है या नही है इसके बारे में आप यह जानेगे. यह कांता की कहानी से चल्चा आरम करते हैं तो याद रखना मैंने बूला आपसे कि ओई कहानी की तरह आपको पढ़ना है इसे जानदा दिमार्ग में मतलग है छोटे लाल किसान मंजीत को और सिख्षिका तेजार सीन ब्यापारी ग्रीस राओ कांता देवी गहरेलू कामकार हैं सुजाता कुमारी गहरेलू कामकार है चुनाओ के दिन कांता और उसके दोस्त सुजाता बोर्ट डालने की बारी का इंतजार कर रही है कितनी अच्छी बात है कि बात है ना सुजाता कि हम सब अपने देश के समान नांगरों के रोम में बोर्ट डाल सकते हैं जैम साहब भी हमारे साथ इसी लाइन में खड़े हैं तो यह बोलती है हाँ विल्कुल चल कांता तेवी वारी आई मैं तो उसे बूट दोंगी जिसने हमारे महले में पानी की पाई लाइन लाने का बादर किया है यह बोल नहीं है ठीक है कि यह आपके अब्दुल्र लैमान कामगार समनमबानो गेढ़नी ग्रसी लेलेंग परावर्षदाता आईजेक लेलेंग सरकारी अधिकारी रुक्साना मेडिया मेडिया कर्मी योग राज विरोजगार और असोग जैन उद्द्योपति बाद में का आनाकांदा जी नमस्ते गुडिया बुखार में पड़ी है और उसे अस्पताल लेकर जाना है पर पहले सा आपके घर का काम कर यामागा उनसे कुछ पैसे उधाल लेंगा घर पर ले अप्पी ले इनके घर की जो हिस्तिती है यो बुखार इनके बच्चों कुछ अच्छा लगेगा तुझे और मैं जब साम को लोटू तो अपने अस्पत अपन अस्पताल चलेंगे गुडिया बार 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 बीमारी नहीं पड़ेगी तो और क्या होगा इस बश्ति में तो कभी साप सपाई होती ही नहीं है मतादिकार की समानता के है कहानी का अरण कांता की बोट देने की लाइन में खड़े होने से होता है उना उन बिविन्न लोगों की ओरत देखो जो उसके साथ लाइन में खड़े हैं कांता अपने मालिक असोग जेन को भैचान लेती है और अपने पड़ोसी छोटे लाल को भी भारत जैसे एक लोगतांत्रिय देश में सब वायस को मत देने का अधिकार है चाहे उसका धर्म कुछ कोई भी हो सिख्छा का इस्तर या जाती कुछ भी हो बेगरीब हो या अमेरों इससे जैसा कि आप पिछले वर्स की बुच्तक में पढ़ चुके हैं क्या कहते हैं सार्बॉमिक वायस्क मत दिकार यह से भी लोगतंतों का आवस्यक पहल हुए सार्बॉमिक वायस्क मत दिकार का विचार समानता की विचार पराधारित है क्योंकि यह गोसित करता है कि देश का हर वायस्क इस्तरी हो या पुरुष चाहे उसका आरतिक इस्तर या जाती कुछ भी क्यों ना हो एक बोट का हगदार है कांता बोट देने के लिए बहुत उस्तर और यह देखकर बहुत खुसे कि वह अन्न सब के बराबर है क्योंकि उन सब के पास भी एक ही बोट है आच कि परुंत जैसे दिन बीटता जाता है कंथा की मन में समानता फुलबास्टिविक्ता अर्थ के बारे में संका होने लगती है कि यह अस्पितालों की हालत बयागर नहीं है जैन मेडम और जैन साहब बोट डालने के लिए लाइन में बढ़ले ही खड़े हो रहे हो पर अपने बच्चों के लाज के लिए उन्हें लाइन में नहीं लगना पड़ता है यहां आया ना असंद असंद आसा मानिता समझ में आया है यह क्या बात है जिसने कामता के मन में संखा पैदा कर दी आओ उसके जीवन की दिन चर्या देखें वह एक जोब्रीपटी में रहती है उसके घर के पीछे एक नाला है उसके वेटी बीमार है परनतु है अपने काम से एक दिन की छुट्टी नहीं ले सकती है क्योंकि उसे अपने मालिक से बच्ची को डॉक्टर के पास ले जाने के लिए पैसे उधार लेना है गरेलू काम की नौकरी उसे ठका देती है और अंतता उसके दिन की समापती पर लंग लंबी लाइन में खड़े उपर होती है सरकारी एत्पताल के सामने लगी यह लाइन उस लाइन से भिनने कि जिसमें वह सुबह लगी थी क्योंकि इस लाइन में खड़े अधिकांस लोग गरीब थे आन्य पिकार की आसमानता में बात करें तो कहंद आ उन लोगों से लोगों में से ये है जो भारती लोकतंग में रहते जिनने मतादिक्यार पर आपते हैं लेकन जिनका द्यानिक जीवन और कार करने की स्थिथियां समानता से बहुत दू है निर्धन होने के कार अत्रिक बारत में लोगों को अनेक कारणों से भी आसमानता का सामना करना पड़ता है इसका आता है हम निमले के दो कहानियों को पढ़कर समझेगे ए दोनों ही बास्तवे क्रटनाओं पर आधारित है और भारत में होने वाली विभीन करकार की आसमानताओं पर पिरकास टालते हैं पता है मुझे लगता है कि हमें जो भी शुरू से जो भी किताबें पढ़ाई जाती हैं एक अच्छा इंसान बना के लिए भी पढ़ाई जाती हैं जो भी कहानी हो पर चाहे कोई आपका कछा चटवी से लाट्ट तक जो भी आप पुक्स पढ़ते हैं उसे हमें कुछ ना से जानते हैं तभी आने बढ़ते हैं तो आप लोगों को देखते जाना है समझते जाना है अपने आप पर कुछ फॉलू करते जाना है कुर्मी छत्रिय है कि छपीज अपॉंट पांच डेश चार बीएसी माइक्रो वायो एमेसी वायो टेक बीएड असिस्टेंट प्रोफेसर प्राइवेट कॉलीज हितु सयातिय बर्चाहिए ब्रह्मड जिजौरिया गुंदेलखंडी ब्रह्मड ध्रोपकोसल गोत गौर्वर्ड एमे तीन प्रिशह में एक अंडेप्लोमा को सकन्या हितु बर्चाहिए सर्फ ब्रह्मड ये दोमर के लिए दिया गया है मैकनीकल इंजिनियर्स सुजिलान हितु से उपर दिये गए विवायक विज्ञान पुन में जाती कि सुचना देने वाले अंसों पर गोला बनाई है जाती तौमर हो गई इसलिम हो गई ये ब्रह्मड हो गई कुरुविया च्छत्रिय हो गई भारत में सामनता पिछले आ समानताओं में से एक है जातीकत विवस्ता यहां आप लोगों ने देखा होगा च्छत्रिय व्रह्मड तौमर इसलिम गोरी यद Twin कि अट यदि आप घ्रमर्फ भारत में रहते हैं तो जातीकत पहचान का अनुभाव साइद बहुत छोटी आयू में हो जाता है आपको है यदि आप भारत की सहरी छित्म में रहते हैं तो साइद यह सोचेंगे कि लोग अब जातपात में विश्वास नहीं करते हैं परन्तु जहां एक प्रमुक्ष समाचरपत की वैवाहिक बिज्ञापन की कॉलम को देखिए तो आप आएंगे कि उच्छ सिक्षा प्राप्त सहरी भारती या भारती के दिमाग में विच जाती कितनी मत्मून है कि आये अब एक कहानी स्कूल जाने वाले एक दलित बच्चे के अन्वों की बारे में पढ़े पहले ही पिछली बारस की पुस्तर में पढ़े चुके है दलित देखे ऐसा सब दे जो निचली कहीं जाने वाली जाती के लिए लोग स्वयम को का हुआ और इस सब्द का इस्तिमाल करके दलित ये संकेत करते हैं कि पहले भी उनके साथ बहुत भेदभाव होता था और आज भी हो रहा है ओम पिकास बालमी की 1950 से 2013 एक पिसिद दलित लेकक हैं अपनी आत्मगता जूंठन में लिखते हैं कि स्कूल में दूसरों से दूर बैठना पड़ता था वो अभी जमीन पर अपने बैठने की जगे तक आते आते चटाई छोटी पर जाती थी कभी-कभी तो एक कदम पीच्छे दरवाजे के पास बैठना पड़ता था जहां से बोर्ड पर लिखे अक्छा धुंद ले दिखते थे कभी-कभी बिनाकारण पिटाई भी कर देते थे जब भी कच्छ चार में थी जब बे तो पुड़ाधाना दियापक ने ओमपिकास से इस्कूल और खेल के मैदान में जाडू लगाने को का बे लेखते हैं कि लंबा चोड़ा मैदान मेरे वजूद से कई गुणा बढ़ा है जिसे साब करने से मेरी कमरदर करने लगी थी धूल से चेहरा सेर अट गया था मोई के भी तर धूल गुश गई थी मेरी कच्छा में बाकी बच्चित पड़ रहे थे और मैं जाडू लगा रहा था हैड़ मास्टर अपने कमरे में बैठे थे लेकिन निगाह मुझ पर टिकी थी पानी पीने तक की इजादत नहीं थी पूरा दिन मैं जाडू लगाता रहा इसकूल के इसकूल के कमरों की खिड़कीं, दर्बाजेस, दर्बारियों से मास्टर और लड़कों की आँखें छिपकर तमासा देख रही थी ओंपेकास से अंगले दो दिनों तक इसकूल और खेल के मैदार में जाडू लगवाई जाती रही यह करम तभी रुका जब उधर से गुज सबको सुनाते हुए का मास्टर हो इसलिए जाराम पर इतना याद रखिए कि मास्टर यही पढ़ेंगी पढ़ेगा इसे मतलसे में और यही नहीं इसके बाद और भी आवेंगी पढ़ने यह आपका उंपिकास बालमी की किताब जूठन का मुखपेश्ट जिसमें उन्होंन के अनुभवों को पिस्तुत किया है अगर आपने डॉक्टर पीम रावंबर्ड करकी आज मंखता खड़ी है वाइव गरापी तो इसमें भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा किस तरह दलितों का सोसरण होता था पहले अगर आप ग्रामीट छेत्य से बिलोंग करते है तो आपने वहां देखा हुआ है सहरों में काफी देखा जाता है सहरों भी लेकिन गाउं में जो ग्रामीट चित्ते हैं वहां भी जान्दा ही इस तरह एक जादिप्तार में लोग मानते हैं दूसरी कहानी ये कैसी घटना पर आदा रहे थी जो भारत के एक बड़े सहर में घटी और देश के अधिकांस भागों में ऐसा होना एक सामान बात है यह कहानी श्री और श्रीमती अंसारी की जो सहर में किराए पर एक मकान लेना चाहते थी पैसे बाले थी इसलिए किराए क पहला मकान देखने गया अंसारी दंपत्ती को मकान बहुत अच्छा लगा और उन्होंने मकान लेने का नेड़े लिया पर जब मकान मालकिन ने उनसे नाम सुनते नाम सुने तो वे बाहाने बनाने लगी कि वो मासाहरी लोगों को मकान नहीं दे सकती क्योंकि उस और अंसारी दंपत्ती दोनों ही यह सुनकर आश्चे सकत रहें क्योंकि पड़ोस से मचली पकाने की गंद आ रही थे उनके सामने उन दो दूसरे और तीसरे मकान में भी जो उन्हें पसंद आए थे यही वहाना दुराया गया अंत में प्रोपर्टी डीलर ने सुझाओ दिया कि क्या भी अपना नाम बदल कर स्री और स्रीमती कुमात रखना चाहेंगे अंसारी दंपत्ती यह सा करने के एक चुप नहीं थे इसलिए उन्होंने कुछ और मकान देखने का नेश्चे किया अंत में लगवग एक महिने मुखने के बाद उन्हें एक मकान मान के मिली जो उन्हें दे किरायाएं पर मकान देने को तेरा थी ऑगो देखा आपने आसा मैं तहीं आ पर चाहें आपकी ओंपकास वाल में कि किताबों पहानियों या फिर इंद रभपत्ती की कानि अंसारी दमपत्ति भी तो मानवी ये गरिमा कमूल अब आप समझ गए होंगी कि प्रया कुछ लोगों के साथ आसमानता का वेवार बस इस कारण होता है कि उनका जनम किस जाती लेंगे आधरम में वह बे उच्छ बर्ग के ही या मत्यम बर्ग के या नेमन बर्ग के ओंपेकास बालमी की और अंसारी परिवार के साथ आसमानता का वेवार जातीगत वुद्धार में कारणों सिख बर है जब लोगों के साथ आसमानता का वेवार होता है तो उनके सम्मान को ठेस पहुंचती है ओंपेकास बालमी की तथा अंसारी दमपत्ति के साथ किये गए बेवार के क उनकी गरिम्या को ठेस मौची ओंपिकास वालमी की को उनकी जाती के कारण स्कूल में जाड़ू लगवाकर सिक्षकों और चात्रों ने उनके सम्मान को बूरी तरह आहात किया उन्हें है मैसूस कराया कि विद्ध्यालय की अन्न चात्रों के समान नहीं है उनसे कमता है होने के कारण ओम पिकास वालमी स्वमिस बारे में अधिक कुछ नहीं कर सकते हैं कि जब उनके पिता ने अपने बेटे को जाड़ू लगाते देखा तो उन्हें इस आसमानता बेवार का क्रोध आया और उन्होंने सेक्षकों के समच विरूध पिकट किया जब लोगों ने अंसारी दंपत्ती को अपना मकां किराय पर देने से इंकाद कर दिया तब उनके सम्मान को भी चोट पहुंकिए फिर जब प्रोपर्टी डीलर ने उन्हें नाम बदलने का सुझाओ दिया तब उनकी आत्म सम्मान ने उन्हें ऐसा करने को से रोग दिया उन्होंने इस खत्ती को मिलती हैं मुझे लगता है नियुके कि एक किताब है समझ में हाया आपको कश्चा Sato bimayme आपका लिखा हुए हमारे जीवन में इसलिए पढ़ाई जाती है मैं बार बार कर सकता हूँ कि जिससे एक अच्छा इंसान है जिसमें हम दिक माना हुता हो वह बन सकें इसलिए कहानी गुर्व आपने कक्षे चटवीर की सभी बुक्स पड़ी है उसमें आपको एक इंसान बनाने अच्छा इंसानियत लाने कि सभी वही बाट बढ़ाये जा रहे हैं इसमें भी आपको देखो और पर आप लोग अगर सेविल की तैयारी कर रहे हैं या किसी PCS तो आपको अच्छा इंसानी तो बनाया जाता है जिसे आप किसी की दर समझ सकें किसी की हमदर्दी भी समझ सकें कि क्योंकि चलिए जैसा भी आप लोग अपने पर पॉल्व कर सकते हैं जैसा भी आपको अच्छ लगए यह आपने देखा 1975 में बनी दीवार फिल में जूते पॉ इसमें जरूर देखा होगा है सीन भारतिय लोकतंत में समानता भारतिय समिदान सब व्यक्तियों को समान मानता इसका अधरत है कि देश के व्यक्ति चाहे पुरुस हों या इस्प्रियों या पिर किसी भी धर्म जाती सेचिक और आर्थिक प्रिश्ट भुमी से सम्बंद मैं जर नहीं कह सकते हैं कि असमानता खतम हो गई है यह नहीं हुई है लेकिन फिर भी हाई कि कम से कम भार्भीस लोकिश्टिय सम्विधान में सवभ्यक्तियों नि या पहले बीवाघाव कि रच्चा करने के लिए कोई कानून नहीं था अब अनेकं लोगों की सम्मान लोगतंत का अधारस्तम बेंगे अपने निर्भाचत पितिनी दियों की माध्यम से उसमें पिति निद्ध पाते हैं समानता को इस्थावित करने के लिए सम्मिधार में प्रावधाने उनमें से कुछ निम लेके थे पिथम कानून की दृष्टी से हर वैक्ती सवाने इसका तात्पर यह है कि हर वेक्ति को देश के राठपती से लेकर कांता जैसे घहरेलू काम की नौकरी करने बाली महला तक सभा को एक ही जैसे कानून का सभी को एक ही जैसे कानून का पालन करना है दूसरा किसी भी ब्यक्ति के साथ उसके ध्रहम जाती बंस जनम इस्थान उसके इस्थान इसके इस्तरी ही अपुडर सौने की आधर पर भेद्भाव नहीं किया जा सकता है तीसरा है हर वेक्ति सारवजनेक इस्थानों पर जा सकता है जिन में खेल के मैदान, होटल, दुकान ने बाजार आधी समलेते हैं सब लोग सारवजनेक कुवों, सड़कों, नहाने के घाट, घाटों काउपयोग कर सकते हैं चौतरा है आसपस्ता का मूलन कर दिया गया, सासन ने समिधान द्वारा मान किये गए, समानता के अधिकार को दो तरह से लागु किया है पहला कानून के द्वारा, दूसरा है सरकार की योजनावा कारकरम द्वारा, सोविधाहीन समाज की मदद कर गए बारत में एक ऐसे अनेक कानून है जो ब्यक्ति के समार वेवार प्राप्त करने के अधिकार की रक्षा करते हैं कानून के साथ सरकार प्ष्ट ने उन समधाय जिनके साथ सेक्रों बर्सों तक आसमानता का वेवार हुआ है उनका जीवन सुधाने के अन्वेकार करम और यह उजनाय लागू की ने यह उजनाय यह सुनेशित करने के लिए चलाई गई है कि जिन लोगों को अतीद में आउसर नहीं मिले अब उन्हें अधिकतर आउसर प्राप्त हों मैं बार बार यही कहता आया हूं कि कि कितनी भी यह आप लागू कर दो कितने भी आप कानून ले आओं लेकिन जन तक जनता यह जो निचले तपके का मनुस्य है अगर वो जागरूप नहीं होता है तो आपकी यह उजनाय और कानून धरे के धरे रह जाएंगे समझ में है क्योंकि जब उन्हें पता ही नहीं कि उनके अधिकार क्या है उनके कानून क्या है उनके लिए क्या यह जनाय है तो कहां से फाइदा मिले और अभी भी कितने लोगों को फाइदा मिला है गाओं में देखिया ग्रामीड शित में जाए है हालत पता चल जाएगा इस दिशा में सरकार द्वारा उठाए गए एक कदम मध्यान भोजन की विवस्ता है इस कारक्रम के अंतर के सभी सरकारी प्रात्मे की स्कूलों के बच्चों को दोफेल का भोजन इसकूल द्वारा दिया जाता है यह जना भारत में सरपितम तमिलानु राज्य में पहरम की आपने देखा होगा अगर आप ग्रामीड छित से हैं तो आप बहुत कुछ जान सकते हैं और बहुत कुछ सीखने को मिलता हुगा या अगर आप सहरी छित से हैं तो आप जाईए कहीं इस तरह के गरीब जहां रहते हूं वहां इसकी स्कूल में खाने में देखना क्या हालत रधी है खाने की बस खाते हैं लोग लेकिन वह खाना खाने लायक नहीं होता है अगर आप वही खाना खाऊगे तो आप खाना पसंद विल्कुल भी नहीं करोगे कि 2001 में उच्तम न्याले ने सभी राज सरकारों को इस इसे अपने स्कूलों में 6 माई के अंदर आरम करने के निर्देश दिये इस कायकरम के कापी सकारात्म को भाव दो उधारन के लिए दोपार का भोजन मिलने के कारण गरीब बच्चों से अधिक संख्या में इसकूल में फिरवेश लेना और निमित रोप से इसकूल जाना सुरू किया था सिक्षक बताते हैं कि पहले बच्चे खाना खाने घर जाते थे और फिर बापास इसकूल लोटते ही नहीं परन्तु अब जबसे इसकूल में मध्यान भोजन मिलने लगा है उनकी उपस्तिती में सुधार आया है बेब माता हैं जिने पहले अपना काम छोड़कर दोफर को बच्चों को खाना खिलाने घर आना पड़ता था अब उन्हें ऐसा नहीं करना पड़ता इस कारकरम से जाती के पूर्वा गरहों को कम करने में भी सहायता मिली है क्योंकि स्थानों पर जो भोजन पकाने के लिए दलित महलाओं को काम पर रखा गया है मद्यान बोजन कारकरम ने नेधन विद्यातियों की भूप मिटाने में भी सहायता किये यो प्रयाग खाली पेट इसकूल आते थे इसकारण पड़ाई पर ध्यान के अंदित नहीं कर पाते थे उत्राकन की एक सास्की साला में बच्चों कोंका मद्यान बोजन आपको बतात इससे निचले तब कि उस बैक्ती तक पहुचना चाहिए जिसे इसकी जरूरत है तभी तो इसका फायदा हुआ इसमें सुधार होना चाहिए इन सभी कैक्रमों में जो भी आपकी योजनाय हैं कानून हैं और सबसे पहले आपको धर्दी तक आना होगा अब आप सोचो कि आस को इमानदार होना चाहिए अभी आप देखोगे कि सबसे नीचे आपका सचे सरपंच या प्यदान जैसे प्यदान बोलते हैं अगर वो मुझे लगता है वो अगर इमानदार हो जाए अपना काम इमानदारी से करें तो 90-95 परसेंट समस्यां खतम हो जाएं मैं इतना अपना घर देखने के अलावा जनता उन्हें बोर्ट के समय ध्यान में आती है बोर्ट डलने के बाद खतम जनता आगे बात करते हैं 21 सास्त की ये कारिक्रम आवसरों की समानता बढ़ाने में महत्कूल पूंक्या निवा रहे हैं किन्तो अभी भी बहुत कुछ करने की आवसरत्या है मध्यान भोजन कार्प्रम से ने नेधन बच्चों का स्कूल में प्रवेश और उनकी उपस्तिती को तो बढ़ा दिये लेकिन फिर भी इन देश में इस देश में बे स्कूल जहां मेरों के बच्चे जाते हैं उन स्कूलों में बहुत अलग हैं जहां गरीवों के बच्चे पढ़ते हैं आज भी देश में कई स्कूल हैं जिनकी ओमपिकास बालमीक जैसी दलित बच्चों के साथ बेदभाव और और आसमानता का ब्यभा किया जते हैं इन बच्चों को ऐसी आसमानता स्थिती में ध्री ला जाता है जहां उनके समान की रक्षा नहीं हूपकती ऐसा इसलिए क्योंकि कानून बन जालते हैं ने के बाद भी लोग उन्हें समान समझने से इंकार कर देते हैं इसका मुणद पर लोगों से आसमानता का विवार करते हैं बर्तमान दिश्टी कौन को बदलना तभी संभाव है जब लोग यह विश्वास करने लगें कि कोई भी कम तर्थ नहीं और हर व्यक्ति समान जनक विवार का अविकारी है प्रजातंती है समाज में समानता और इस्थापित करने का यह सदत संगय से जिसमें व्यक्तियों और विविन समाजियों को सहोग देना है इस पूस्तक में आप इसके बारे में और पढ़ेंगे यह हैं आपके भीमराव मेड़कर अपने आत्म सम्मान को दाव पर लगाकर से जरूरी हिस्ता है इसके बिना व्यक्ति नगन है आत्म सम्मान के साथ जीवन बीचने के लिए व्यक्ति को कटनाईों पर विजय पराप्त करनी होती है केबल कठिन और नियंतर संगर से व्यक्ति बल विश्वास और मानिता पराप्त कर सकता है मनुस्त नास्वान है हर व् परनतु व्यक्ति को यह संक्ल्प लेना चाहिए यह अपने जीवन का बलितान आत्म संबाद के उच्चाधर्शंग को विखसित करने और अपने मानो जीवन को बैतर बनाने में करीगे पेक्ति के लिए आत्म सम्मान रहे जीवन जेनी से अधिक आसुब नहीं है और कुछ नहीं है यह भी यार अंबेड़कर साफ का कथन है समझ में आगे बात करते हैं अन लोगतंतों में समानता के मुद्दे सायद आप सोच रहे हो होंगे कि क्या भाती है लोगतंती यह साय जहां आ समानता करते है और जहां समानता के लिए संगर्ष जा रही है सच तो यह है कि संसार के अधिकांस लोगतंत्री अधिस हैं समानता के मुद्दे पर विसी इस रूप से संगर्ष हो रहे हैं उधारण के लिए सायवत्तराज अमेरिका में अफिकी अमेरिकन लोड जिनके पूरवज गुला जाने के लिए अंदूलन हुआ इससे पहले अफिकी अमेरिकनों को के साथ सयवत्तराज में बहुत आसमानता का विवार होता था और कानून भी उन्हें समान नहीं मानता था उधारण के लिए बस से यात्रा करते समयों उन्हें बस में पीच्छे बैठना पड़ता था जब अमेरिकन एक दिसंबर 1955 को दिन भर काम करके ठक जाने के बाद बस में उन्हें अपनी सीटे गोरे व्यक्ति को देने से मना कर दिया उस दिनों उनके इंकार में से अफिकी अमेरिकों के साथ आसमानता वो लेकर एक विस्तेस विसाल आंदोलन गुए जो नागरिक अधिकार इसे यह भी कहा कि अफिकी अमेरिकी बच्चों के लिए सब इस्कूल के दरवाजे खोले जाएंगी और उन्हें अलग-अलग स्कूलों में नहीं जाना पड़े जो बिसेस रूप से किबल उन्हीं के लिए खोले गए इतना होने के बाद जूद भीस अधिकांस अफिकी अम है अधिकतर अफिकी अमेहिक Can बच्चे के बल ऐसे सरकारी स्कूलों में प्रवेस लेंग सामलते रहते हैं ने यहां कम सोबता हैं कि आपके आभी यह आसमानता वा लंबे उस्थे अब बात करते हैं भारत के समिधान के अनुचेत 15 के अंस भारती समिधान के अनुचेत 15 के अंस देखते हैं धरम मूलबंस जाती लिंग या जनमिस्थान के आदार पर विभेद का पिती से राज किसी नागरे के विरूद केवल धरम मूलबंस जाती लिंग जनमिस्थान या इनमे से किसी के आदार पर कोई विवेद नहीं करेगा कोई नागरे केवल धरम मूलबंस जाती लिंग इस्थान या इनमे से किसी के आदार पर कि दुकानों सारवजिनिक बोजनालायों होटलों तार भीन नवन्वजन के इस्атा में रिवेश या पूंटा ये भाक तानल भात राति जिन जी से पोसित या साधान जर्ड़णता में कि कुल लोकतंतों में कि चनौति क्या है किसी भी देश को पूरी तरह से लोकतंतों नहीं कहा जा सकता है। हमेवा से ऐसे समुदाय और बेक्टि होते हैं जो लोकतंतों को नए अर्थ देते हैं और अधिक से अधिक समानता लाने के लिए नए-णए सभाल उठते हैं। इसके केंद में हुआ संगर से जो सब्यक्तियों को समानता और सम्मान दिलाने का पक्षगा है इस पुष्टक में आप पढ़ेंगे कि किस तरह समानता का पिसन भारती लोगतंत में हमारे देनिक जीवन के विवन पहलूओं को प्रभावित करता है इन पार्टों को पढ़ते ह वे बिचार कीजिए कि क्या सब्यक्तियों की समानता उनके आत्म सम्मान को नुचा रखने की भावना को लोग सुईकार कर रहे हैं या नहीं ठीक है तो यहां था हमारा पहला अध्याय समानता ठीक या कि अध्याय कुछ आपके पिसन है अब बैस के लिए कर देख लेना याद रखना इस पीडियर को लोग टेलीग्राम पर डाल दिया है तो आप इस लिए मैं आपको बहुत गुजाइस करता हूं हो सके तो जरूरी आपके अंदर कुछ लगता है कि सही है तो आप इस तरह कि जो भी आपके lecture हुआ करेंगे जो जनुदा के लिए हुआ करेंगे हैर वेक्टि की नहीं कर रहा हो या नहीं कर रहा हो तो सियर जरूर करती या करिए इससे हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा ना तुम्हारा कुछ लेकिन किसी को अगर एक को भी फायदा हो रहा है तो मेरे लिए बहुत कुछी की बात है तो इसलिए प्लीज कृफ्या करती है आप अपनी केस्वोग कहीं भी य सब्सक्राइब नागरेकों को बूट देना का अधिकार है चाहिए उनकी सामाजी के आलति कुछ भी हो गरीमा इसका ताथ पर अपने आपको और दूसरे विक्तियों को समझने से हैं सम्गिदान यह वह दस्ता भी जिस जिसमें देश की चंता को बस्धरका दोरा पालन किया आने वाले नीमों और अधिनेमों को ने रुपित किया गया नागरिक अधिकार अंदुले यह एक अंदुले जो सही उप्राज अमेरिका में 1950 के दसक के अंदुमें पैरंदुले और जिसमें अफिकी अमेरिकन लोगों ने नसल भेद नसल गद भेद भाव को समाप्त करने स आत्रेकारों की मांग इंदुले तो यह आपका पहला चैंटर घतम होता हैं कि अधिए दूसरी चैंटर में लोग बात करेंगे स्वास्त में सरकार की भूमिका स्वास्त कि छेत में सरकारी की भूमिका के बारे लिए इस